भारत में मंगी पॉउस का ख़त्रा पैठा जा रहा है isको देखते वोए स्वास्त बंप्लाले भी सतर्ख हो गया है स्वास्त बंप्लाले ने बुधवार को मंगी पॉउक से बचने के लिए क्या करे क्या ना करे की सूछी चारी की बता दे कि विशु स्वास संकटन का कहना है कि मंकी पॉक का संक्रमन होने पर शरीर में पानी के कभी पिल्कुल ना होने दे मरीज को भूग के ना रहने दे, खाने में ऐसी चीज़े दे जो इम्म्यूनिटी को बढ़ाने में मदद करे मरीज कितनी जल्दी रिकावर होगा, यह उसकी इम्म्यूनिटी पर निर्भर करता है मंकी पॉक से बचने के लिए क्या करे और क्या ना करे स्वासबन रॉलेंज जो लिस्ट ज़ारी की है, उसके मताबिक संक्रिमन होने पर सबसे पहले मरीज को दूसरे लोगों से अलग होना है यानि खुद को आइसुलेट करना है हातों को साबून से दो या सानिटराइस का इस्तमाल करे अगर आपके आसपस मंकी पॉक्स का मरीज है तो मास्क और गलफ्स पहने जहां रहते हैं वहाँ पर डिसिंफेक्टेट्स का इस्तमाल करे मरीज के द्वार इस्तमाल की जा चुकी चादर या तौविल का यूस ना करे अगर आप में मंकी पॉक्स के लक्षों नजर आ रहे हैं तो भीरवाली जखा या पबलिक इवेंट में जाने से बचे गलत जानकारी देकर लोगों को भ्रमित ना करे जानकारी वही साजा करे जिसे चिकित सक प्रमारिक कर चुके हैं या हेल्थ एजनसी ने जौरी किया स्वास के मुद्द से जुड़ी जानकारी सब देट रहने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लीचे